Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, how are you? I think you will be fine. I am Neelam and I welcome to all of you to our study channel Kautilya Study Zone. आज हम अपना 7th CLASS की HISTORY का 6 चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है टाउन TRADERS AND CRAFTSPERSONS, यानी जो हमारा मिडाइवल पीरियड है उस टाइम पर कौन-कौन से TOWNS जो है किस तरीके से प्रोस्परस पोजीशन में थे और कैसे कैसे उनका डिक्लाइन हुआ और किस तरीके के जो हैं ट्रेड वहाँ पर होता था और TRADERS जो हैं उनके कारवां वगैरह को, उनका जो गिल्ड्स वगैरह जो वो ग्रुप बनाते थे उनको किस टर्म से जो है बुलाया जाता था, इसके साथ साथ कौन-कौन से क्राफ्ट्स जो है उस टाइम पर प्रचलित थे, तो इन सब के बारे में आज हम इस चैप्टर के अंदर देखेंगे। तो देखिए मेनली जो ट्रैवलर्स हैं जो कि मिडाइवल पीरियड के दौरान जो है काफ़ी ज़्यादा, अ, लोग जो हैं वो जर्नी करते थे। वो क्यों करते थे? क्योंकि उस टाइम पर जो है ट्रेड काफ़ी ज़्यादा फ्लोरिश था और आपने देखा कि मुग़ल पीरियड भी कितना ज़्यादा फ्लोरिश हुआ था और, अ, मुग़ल पीरियड के टाइम पर जो है, अ, कितनी ज़्यादा प्रोस्पेरिटी उस टाइम पर फैली हुई थी और उसी वजह से जो यूरोपियंस हैं वो भी, अ, इंडिया की तरफ आने के लिए अट्रैक्ट हुए थे, यानी जो इंग्लिश थे, फ्रेंच, पुर्तगीज़, जो ये सारे के सारे जो, अ, यहाँ पर इंडिया के अंदर, अ, ट्रेड करने के लिए आए थे, तो वो इसी वजह से अट्रैक्ट हुए थे क्योंकि इंडिया के अंदर जो है उस टाइम पर एक तरीके से उसको लैंड ऑफ वेल्थ बोला जाता था। तो इस, उम, अ, की वजह से यहाँ पर जो है TOWNS काफ़ी ज़्यादा प्रोस्परस हुए। यहाँ पर TRADERS, ट्रेड इतना ज़्यादा होता था, क्राफ्ट, अ, जो क्राफ्ट पर्सन है वो भी काफ़ी ज़्यादा फ्लोरिश थे। तो इस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा ट्रैवलिंग होती थी लोगों की क्योंकि ट्रेड जो है वो ज़्यादा करते थे। तो देखिए जब मेनली जो ट्रैवलिंग होती थी वो किन TOWNS के अंदर होती थी, वो किस टाइप के TOWNS देखते थे जब वो ट्रैवल करते थे। तो देखिए मेनली जो है वहाँ पर होते थे temple TOWNS, administrative centres, commercial TOWNS और पोर्ट TOWNS. जहाँ पर कोई बंदरगाह वगैरह होती है तो उसको पोर्ट टाउन बोला जाता है। तो देखिए कई जगह तो ऐसा होता था कि एक ही सिटी या एक ही जो, अ, सेंटर होता था या टाउन होता था वो कई, अ, तरीके के टाउन की तरह काम करता था, मतलब एक तरीके से उसके अंदर काफ़ी सारी कंबाइंड फंक्शन वो करता था। तो उसके में कौन-कौन से हो सकते हैं, जैसे कि, अ, सेम एक ही टाउन जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर भी था और वहाँ पर जो है टेम्पल टाउन भी था, साथ के साथ वहाँ पर कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ भी ज़्यादा होती थी और क्राफ्ट्स पर्सन भी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा थे, यानी वहाँ पर जो आर्ट एंड, अ, कल्चर जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा फ्लोरिश था। तो ऐसे काफ़ी सारे एग्जाम्पल हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है कुछ एक सेंटर्स हैं उनके नाम दिए गए हैं। देखिए यहाँ पर जैसे वृंदावन है, पुष्कर, अजमेर, अहमदाबाद, सोमनाथ जैसे इसे टेम्पल टाउन हम बोलते हैं, बॉम्बे कमर्शियल टाउन या पोर्ट टाउन भी आप इसको बोल सकते हैं, सूरत है ये कमर्शियल सेंटर है एक तरीके से, और पोर्ट टाउन भी इसको बोला जा सकता है क्योंकि ये समुद्र के किनारे पर दिख रहा है आपको। बेरार, बिदार, बीजापुर, गोलकुंडा, मसूलीपट्टनम, ये देखिए ये भी पोर्ट टाउन है।
इसी तरीके से जो दूसरे तिरुपति, मद्रास, महाबलीपुरम, उदयपुर, तंजौर, मदुरई, इस तरीके से काफ़ी सारे TOWNS हमें ये देखने को मिलते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रेड और आर्टिशनल सेंटर रहे हैं सेंट्रल इंडिया के अंदर, मेनली ये सेंट्रल इंडिया के अंदर थे और साउथ इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा थे, और मुर्शिदाबाद, कलकत्ता ये बंगाल रीजन के अंदर भी आप देख सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर के बारे में। तो जो तंजौर था, देखिए तंजौर के अंदर पीछे भी पिछले चैप्टर के अंदर भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि वहाँ पर तंजौर के अंदर हमने देखा था कि टेम्पल के बारे में हमने डिस्कस किया था, जो कि कौन सा टेम्पल था, राजा राजेश्वर टेम्पल था, जो कि राजा राजा के द्वारा, जो कि एक चोला रूलर थे, उनके द्वारा बनवाया गया था। तो देखिए यहाँ पर जो है ये किसके किनारे पर पड़ता है, एक तरीके से ये जो है कावेरी रिवर के यहाँ से इनके टाउन से फॉलो करती है, वहीं पर जो है ये तंजौर जो कि चोला की कैपिटल हुआ करती थी, वहीं पर ये टेम्पल जो है वो पड़ता है। अब देखिए इसके जो आर्किटेक्चर हैं वो कौन है, यानी इस टेम्पल का आर्किटेक्चर किसने बनाया एक तरीके से कौन थे, तो यहाँ पर ये उनका नाम दिया गया है कुंजा रामलान राजा राजा पेरुंथाचालन, पेरुंथाचालन। अब देखिए ये शिवा टेम्पल है, इसके अंदर काफ़ी बड़ा जो एक शिवलिंग रखा हुआ है। इसके अंदर जो है मंडप्स बने हैं, हमने देखा था इसके बारे में जब हमने डिस्कस किया था कि यहाँ पर जो है मंडप बना होता है, तो मंडप में देखिए राजा जो है अपना कोर्ट हेल्ड करता है, अपना कोर्ट लगाता है, जहाँ पर वो अपने ऑर्डर वगैरह वहीं से इशू करता है। इसके साथ साथ यहाँ पर इन्होंने अपनी आर्मी के लिए बैरैक्स भी डेवलप किए हुए थे। अब बैरैक्स क्या होते हैं, तो देखिए आर्मी के रहने के लिए जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बना दी जाती हैं जहाँ पर सारे के सारे सोल्जर्स रहते हैं, उनको बैरैक्स बोला जाता है, छावनी आप बोल सकते हैं एक तरीके से। तो ये छावनी होती है सोल्जर्स के लिए। ये टाउन जो है काफ़ी ज़्यादा, मतलब एक तरीके से इस टाउन के अंदर काफ़ी ज़्यादा हलचल थी। इसकी जो मार्केट में ग्रेन्स, स्पाइसेस, क्लोथ और ज्वेलरी आदि की परचेजिंग एंड सेलिंग होती थी। इसके साथ साथ यहाँ पर वाटर सप्लाई जो आती थी वो वेल्स एंड टैंक से आती थी। और यहाँ के जो सलिया वीवर थे, इनके यहाँ के जो वीवर थे, तंजौर के वीवर थे, उनको सलिया बोला जाता था। तो यहाँ के जो सलिया वीवर थे और इसके साथ साथ नियर बाई जो टाउन है उदयपुर, उदयपुर, तो उदयपुर और जो यहाँ के सलिया वीवर, तो ये क्या करते थे, ये प्रोड्यूस करते थे क्लॉथ फॉर द फ्लैग. इसके लिए यानी टेम्पल्स के ऊपर जो है फ्लैग वगैरह लगाए जाते थे, जब भी कोई फेस्टिवल होता था तो जो फ्लैग बनाए जाते थे उसके लिए ये क्लॉथ क्या करते थे, प्रोड्यूस करते थे, मतलब क्लॉथ बनाते थे, कपड़ा बनाते थे। और फाइन कॉटन किसके लिए यूज़ होता था, वो किंग्स के लिए यूज़ होता था। फाइन कॉटन का निर्माण करते थे किंग्स के लिए, नोबेल्टी के लिए। और जो कोर्स कॉटन है, मतलब थोड़ा सा आ, कम क्वालिटी का, कम आ, जो है जिसकी क्वालिटी होती है, वो मासेस के लिए यूज़ किया जाता था। इसके साथ साथ देखिए कि साथ का जो एरिया है कुछ इसी के इसी से थोड़ी सी दूरी पर स्वामी मल्लाई, स्वामी मल्लाई थोड़ी सी दूर का जो एरिया है वहाँ पर जो है स्थापति और कुछ स्कल्पचर रहते थे। स्थापति मतलब जो मूर्तियाँ बनाने वाले हैं उनको ही नाम दिया गया है स्थापति एंड स्कल्पचर्स। तो ये क्या करते थे, ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज की मूर्तियाँ बनाते थे।
And tall ornamental bell and metal lamps, मतलब ये मंदिर के लिए जो रखने वाली जो मूर्तियाँ होती हैं वो बनाते थे। इसके साथ साथ जो बेल वगैरह घंटियाँ वगैरह होती हैं वो इनसे बनाते थे। आगे देखिए टेम्पल टाउन के बारे में भी डिस्कस करते हैं। अभी हमने देखा तंजौर जो है एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर था, इसके साथ साथ जो है ये एक टेम्पल टाउन भी था। तो देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टेम्पल टाउन भी था क्योंकि हमने देखा कि यहाँ पर राजा राजेश्वर वरम एक जो टेम्पल है वो बनाया गया था राजा राजा के द्वारा, जो कि चोला रूलर थे उनके द्वारा। और ये क्या रिप्रेजेंट करता था, ये पैटर्न ऑफ अर्बनाइजेशन, क्योंकि जहाँ पर अर्बनाइजेशन कहाँ पर होगा, जहाँ पर जो है मार्केट होगी, ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होंगी, बाइंग एंड सेलिंग होगी, जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों की ट्रेड होगा, तो वो एक तरीके से अर्बनाइजेशन को डिनोट करता है। तो यहाँ पर जो टेम्पल्स थे वो यहाँ की इकोनॉमी के लिए एक तरीके से सेंट्रल नेक्सस की तरह काम करते थे, नेक्सस की तरह काम करते थे इसके लिए, यानी जो इकोनॉमी थी वो टेम्पल के चारों तरफ जो है रिवॉल्व करती थी। मतलब टेम्पल वहाँ पर क्या थे, इकोनॉमी के और सोसाइटी के फॉर्मेशन का सोर्स थे। तो देखिए रूलर, हमने ये पहले भी डिस्कस किया है कि रूलर जो है मेनली अपनी डिवोशन दिखाने के लिए, डेटी के लिए अपनी डिवोशन है, देवता के लिए अपना जो समर्पण भाव है वो दिखाने के लिए ये टेम्पल बनाते थे। इसके साथ साथ ये क्या करते थे, इन टेम्पल्स को भूमि जो है वो ग्रांट में दे देते थे, दान करते थे, मनी पैसा भी दान करते थे। जो पिलग्रिमेज आते थे वो भी यहाँ पर डोनेशन देते थे। अब ये सारा का सारा डोनेशन किसके लिए यूज़ होता था, ताकि मंदिर के अंदर जो रिचुअल्स की जाती हैं और इसके साथ साथ जो पिलग्रिम्स को खाना खिलाया जाता है, फीड किया जाता है उनको, प्रीस्ट और जो दूसरे प्रीस्ट के लिए जो भी कार्य होते हैं, प्रीस्ट को पादरी को करने होते हैं, उनके लिए जो भी खर्च आता है वो सारा यहीं से होता था। और इसके साथ साथ जो फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं उसका जितना भी एक्सपेंडिचर आता है वो सारा का सारा जो लैंड ग्रांट की गई है उससे जो रिवेन्यू आती है और जो मनी जो है डोनेशन में दिया गया है, जो कि यात्री आते थे यहाँ पर, पिलग्रिमेज आते थे, तो वो जो डोनेट करते थे उससे सारा का सारा खर्चा निकलता था। तो मेनली जो टेम्पल अथॉरिटीज़ थी, जितने भी प्रीस्ट वगैरह जो इसके अंदर काम करते थे, तो वो क्या करते थे, एक तरीके से जितना भी वेल्थ टेम्पल के पास आता था वो उसको ट्रेड और बैंकिंग के अंदर लगाते थे उस पैसे को, ताकि जो है ट्रेड से और भी पैसा है और वो मंदिर की एक्टिविटी के लिए उसको यूज़ कर सके। तो काफ़ी सारे नंबर ऑफ प्रोफेशन यहाँ पर डेवलप होने शुरू हुए इसके आसपास। तो देखिए प्रीस्ट पादरी ने काम करना शुरू किया, जो वर्कर हैं जो टेम्पल के अंदर काम करते हैं, साफ़ सफाई वगैरह करना, और इसके साथ साथ आर्टिशंस और इसके साथ साथ दूसरे ट्रेडर, तो इन्होंने भी क्या इनके टेम्पल के आसपास जो है सेटल डाउन करना शुरू किया। तो देखिए आर्टिशंस मालाएँ वगैरह बनाना, गार्लैंड वगैरह बनाना, तो इसके साथ साथ जो गार्डनिंग वगैरह करना, क्योंकि फूल जो मालाएँ वगैरह बनाने के लिए आपको जो है फ्लावर वगैरह चाहिए, तो ये सारे के सारे जो काई काफ़ी सारे यहाँ पर क्या डेवलप हुए, काफ़ी सारे जो है एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर जनरेट होना शुरू हुआ और एक तरीके से ये टेम्पल टाउन के रूप में ग्रू हो गया एक तरीके से।
कुछ और TOWNS के नाम यहाँ पर दिए गए हैं कि कुछ और TOWNS भी इसी तरीके से जो है टेम्पल टाउन के रूप में उभर कर आए हैं। ये तो हमने तंजावुर के बारे में डिस्कस किया है। अब देखिए भीला स्वामिन, भीला स्वामिन ये क्या, ये जो है पुराना एंशियंट नेम है किसका, भिलसा या विदिशा, जो कि मध्य प्रदेश के अंदर है। तो देखिए ये कितनी माइन्यूट सी छोटी सी डिटेल है और इस डिटेल पर जो है UPSC ने अभी के जो भी ये 2020 के अंदर जो एग्ज़ाम हुआ है हमारा, इस ये जो कि 4 अक्टूबर को हेल्ड हुआ है, तो इसके अंदर जो है ये क्वेश्चन पूछा था ये विदिशा के बारे में। तो देखिए विदिशा को मैच किया गया था एमपी के साथ। इसी तरीके से जो है चार ऑप्शन और दिए गए थे जिसमें जो है स्थानेश्वर और दूसरे जो है जगहों के नाम दिए हुए थे, जिसमें यूपी और हरियाणा और इसके साथ साथ जो है गुजरात और दूसरे कुछ स्टेट के नाम देकर जो है पूछा गया था इनमें से कौन सा जो है करेक्टली मैच्ड है। तो देखिए इनमें से करेक्टली मैच्ड इस तरीके से पूछा गया था और यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है यहाँ से जरा सी डिटेल से उठा लिया गया था। तो आप देख सकते हैं कि NCERT के अंदर से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो निकल कर आते हैं। अब देखिए जिन्होंने इस क्वेश्चन को इग्नोर कर दिया उसको पता ही नहीं होगा कि विदिशा जो है वो कहाँ पर है, या फिर जो भिल जो ये भिलसा भीला स्वामिन ये जगह कहाँ पर है। तो ये कैसे पता लगेगी जब आप जो है इन छोटी छोटी डिटेल्स को भी इग्नोर ना करते हुए ध्यान में रखेंगे। तो ये UPSC के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के रूप में ये आया था। UPSC के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हो सकती है NCERT, तो इसलिए जो है इन छोटी छोटी डिटेल्स को इग्नोर मत कीजिए और आप इनको अच्छे से जो है याद कीजिए ताकि आपका जो क्वेश्चन जो है वो आसानी से आप सॉल्व कर सकें। इसी के साथ साथ आप देख सकते हैं सोम, सोमनाथ टेम्पल जो काफ़ी ज़्यादा जो है पहले टाइम पर काफ़ी ज़्यादा खबरों में ये रहता था, न्यूज़ में रहता था, क्योंकि मोहम्मद गजनी ने भी इसी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो अटैक्स हैं वो किए थे और इसको मंदिर को लूट लिया था एक तरीके से। तो ये गुजरात के अंदर पड़ता है। आगे देखिए कांचीपुरम और मदुरई ये तमिलनाडु के अंदर है, जहाँ पर भी काफ़ी सारे टेम्पल्स हैं और ये टेम्पल टाउन के रूप में उभर कर आए थे। तिरुपति, तिरुपति का जो देखिए आपने आप भी अभी भी काफ़ी ज़्यादा जो है ये इसका मेला जो भी तिरुपति का जो मेला लगता है और उसके साथ साथ इस टेम्पल में जितने भी फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किए जाते हैं वो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और यहाँ पर जो है कितना ज़्यादा डोनेशन जो है वो लोग करते हैं और एक तरीके से काफ़ी वेल्दी जो है टेम्पल इनको माना जाता है। तो आप देख सकते हैं ये कहाँ पर है, ये आंध्र प्रदेश के अंदर है। आगे देखिए कुछ पिलग्रिमेज जो सेंटर हैं उनके बारे में अगर हम बात करें तो ये अभी हमने डिस्कस किया वो हमारे टेम्पल टाउन थे। अब पिलग्रिमेज सेंटर के बारे में हम देख लेते हैं। तो देखिए वृंदावन जो कि मथुरा के पास में है यूपी के अंदर, और इसके साथ साथ जो है तिरु तिरुवन्नामलाई जो कि तमिलनाडु के अंदर है, अजमेर राजस्थान के अंदर है जो कि एक पहले जो है जोहाना की कैपिटल भी हुआ करता था, बाद में जो है इसको मुगल के द्वारा अपना एक सूबा भी बना लिया गया था इसको। अजमेर को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, ये भी न्यूज़ में ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है पिछले टाइम में, मिडीवल टाइम में।
आगे देखिए एक्सीलेंट एग्जाम्पल हैं रिलीजियस कोएग्जिस्टेंस के, यानी यहाँ पर जो है काफ़ी धर्मों के लोग जो हैं वो यहाँ पर जो है इन एरिया के अंदर रहते हैं। तो देखिए ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो कि एक सूफी संत हुए थे, तो इन्होंने भी काफ़ी सारे जो डिवोटीज़ हैं उनको, जो कि अलग अलग ग्रीड से, कम्युनिटीज़ से आते हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट किया है। इसी के साथ साथ अजमेर में एक लेक है पुष्कर, जो भी पिलग्रिमेज का काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक तरीके से आप बोल सकते हैं डेस्टिनेशन रहा है। तो ये काफ़ी सारे पिलग्रिमेज सेंटर हैं जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं और अलग अलग धर्मों के लोग, अलग अलग कास्ट क्रीड के लोग यहाँ पर जो है वो आते हैं। तो देखिए एक ये ब्रॉन्ज का स्टैचू बनाया गया है कृष्णा का, जो कि कालिया जो नाग है उसका दमन कर रहे हैं। तो ये एक ब्रॉन्ज स्टैचू देख सकते हैं आप कृष्णा का। आगे देखिए एक लोस्ट वैक्स टेक्निक जो है ये होती क्या है। तो देखिए ये जो है एक तरीके से जो भी जो स्कल्पचर वगैरह होते हैं, यानी जो स्टैचू होते हैं, उनको बनाने के लिए मेनली इसका यूज़ किया जाता है। और जो ब्रॉन्ज है वो क्या होता है, एक तरीके से ये है मिक्सचर है किसका, कॉपर एंड टीन का। कॉपर एंड टीन को मिक्स करके ब्रॉन्ज बनाया जाता है और इसी से जो है दूसरी काफ़ी सारी इमेजेस जो है वो बनाई जाती हैं। अब देखिए इसके अंदर जो है ये वो लोस्ट वैक्स टेक्निक को हम डिस्कस करते हैं कि ये होती क्या है। देखिए लोस्ट वैक्स टेक्निक में सबसे पहले क्या होता है कि आप जो है वैक्स के वैक्स से एक धातु बनाते हैं। वैक्स मतलब जो मोम होता है उससे आप क्या करते हैं, एक इमेज बनाते हैं, यानी जिस भी डेटी की आप इमेज बनाना चाहते हैं, जो भी स्टैचू आप बनाना चाहते हैं, उसकी क्या करते हैं आप मोम के साथ एक मूर्ति बना लेते हैं। तो जैसे ही आप उसकी इमेज बनाते हैं उसको फिर क्या किया जाता है, जो मिट्टी होती है क्ले, उससे कवर कर दिया जाता है उस पूरी इमेज को। उसके ऊपर जो है मान लिया आपने कोई इमेज बनाई है, उसके ऊपर फिर आपने ये मोम से आपने कोई इमेज बनाई है, इसके ऊपर आपने मिट्टी से कवर कर देना है, क्ले से कवर कर देना है इसको गिल्ली मिट्टी के साथ। जैसे ही आप इसको कवर करेंगे इसको सूखने देंगे, जैसे ये सूख जाएगी इसको फिर आप गर्म करेंगे। जैसे ही आप गर्म करेंगे तो ये जो मोम है वो क्या हो जाएगा, वो पिघल जाएगा, ये वैक्स जो है वो पिघल जाएगा। तो आपने बिल्कुल एक यहाँ पर जो है छोटा सा छेद रखना है और जिसमें से छेद में से ये क्या हो जाएगा, होल में से ये पूरा का पूरा जो वैक्स है वो पिघल कर बाहर आ जाएगा, मतलब वो पूरा का पूरा मेल्ट होकर मोल्टन वैक्स जो है वो पूरा का पूरा इस होल से बाहर आ जाएगा। उसके बाद आपने क्या करना है कि ये जो है खाली जो खोल तैयार हुआ है इसके अंदर फिर आपने जो है जो ब्रोंज मेटल का जो मिक्सचर है, एक तरीके से आप बोल सकते हैं उसका जो है एक लिक्विड फॉर्म है, उसको आपने क्या करना है इस होल के अंदर से फिर अंदर डालना है। जैसे ही आप इस होल के अंदर से जो है ये धातु का जो मिक्सचर है इसके अंदर डालेंगे तो उसके बाद इसको क्या करेंगे, इसको जो है एक कूल होने देंगे और सॉलिडिफाई, मतलब इसको ठंडा होने देंगे और एक तरीके से जब ठंडा होकर ये सॉलिड हो जाएगा उसके बाद आप ऊपर से ये क्या कर देंगे, ये जो आपने मिट्टी की जो परत चढ़ाई थी, क्ले की जो परत चढ़ाई थी, उसको आप क्या कर देंगे, धीरे धीरे रिमूव कर देंगे। उसके बाद उसको साफ करके पॉलिश कर दिया जाएगा। तो ये है लोस्ट वैक्स टेक्निक, जिसके थ्रू क्या किया जाता था पुराने टाइम पर जो ब्रॉन्ज जो स्टैचूज़ हैं वो बनाए जाते थे।
आगे हम देखते हैं नेटवर्क ऑफ स्मॉल TOWNS के बारे में। तो देखिए स्मॉल TOWNS किस तरीके से इमर्ज हुए। तो देखिए जो एट्थ एट्थ जो सेंचुरी है, यानी जब से जो है चोला वगैरह ने रूल करना स्टार्ट किया था लगभग इस सेवन हंड्रेड के अराउंड के बाद, तो इस टाइम के बाद जो है काफ़ी सारे छोटे छोटे टाउन जो है वो इमर्ज होकर सामने आते हैं। मेनली जो ये टाउन है पहले बड़े बड़े विलेजेस हुआ करते थे, फिर बाद में ये स्मॉल टाउन के रूप में जो है इमर्ज हो गए। मेनली यहाँ पर जो मंडा मंडापिका है, मंडापिका मतलब एक आप तरीके से बोल सकते हैं मंडी, जहाँ पर विलेजर क्या करते हैं अपना अनाज वगैरह जो भी उनकी प्रोड्यूस होती है उसको सेल करने के लिए आते हैं। आजकल भी होती हैं गाँव में, आपने देखा होगा काफ़ी जगह जो है मंडियाँ होती हैं जहाँ पर जो किसान होते हैं अपनी फसलें बेचने के लिए आते हैं। और इसी तरीके से हट्टा, हट्टा मतलब आजकल की इसमें फॉर्म में इसको हाट भी बोला जाता है, जो कि एक तरीके से मार्केट स्ट्रीट होती है जहाँ पर लोग जो हैं अपनी चीज़ों को बेचने के लिए एक तरीके से अपनी मार्केट पूरी की पूरी गली के अंदर लगा देते हैं, तो उसको बोलते हैं हाट। विद शॉप्स, काफ़ी सारी छोटी छोटी दुकानें से वहाँ पर खोल देते हैं वो, तो इनको बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है उस टाइम पर क्या होता था कि अलग अलग जो आर्टिशन होते हैं उनके लिए अलग अलग स्ट्रीट उस टाइम पे बनाई जाती थी। जैसे पोटर के लिए, पोटर्स जो होते हैं जो बर्तन बनाने वाले होते हैं उनके लिए एक अलग स्ट्रीट बना दी जाती थी। उसके अंदर क्या किया जाता था, सारे के सारे जो पोटर्स होते हैं वो अपनी जो आर्ट की वस्तुएं जो है वहाँ पर बेचते थे। इसी तरीके से ऑयल प्रोसेसर के लिए अलग स्ट्रीट थी, वहाँ पर सारे के सारे जितने भी जगह जगह से जो ऑयल प्रोसेसर आए हैं अपना ऑयल बेचने के लिए, तो वो वहाँ पर रहते थे। इसी तरीके से sugar maker, toddy maker, smiths और स्टोन स्टोन मेंशन्स, तो इस तरीके से स्टोन मेंशन ये सारे के सारे यहाँ पर अपनी जो वस्तुएं हैं उनको बेचने के लिए आते थे और उनके लिए अलग अलग से स्ट्रीट बना दी जाती थी कि पहले स्ट्रीट में जो है यहाँ पर जो है पोटर्स होंगे, दूसरी में ऑयल प्रोसेसर्स होंगे, तीसरी में शुगर मेकर्स होंगे, और इसी तरीके से टोडी मेकर्स, अलग अलग तरीके से पूरे के पूरे टाउन को डिवाइड किया गया था। तो यहाँ पर जो लोग थे वो अपने लोकल आर्टिकल्स जो हैं वो बेचते थे और जो दूसरे जो जगह जगह से जो लोग आते थे, दूसरी जगह से लोग भी आकर यहाँ पर जो है दूसरे चीज़ें यहाँ पर बेचते थे। जैसे कि दूसरी जगह से आकर यहाँ पर हॉर्सेस, सॉल्ट और कैम्फोर, सेफ्रन, बीटल नट्स और इसी तरीके से like spices like pepper etcetera, यानी जो लोकल मार्केट में जो प्रोडक्ट नहीं होते थे वो बाहर से जो दूसरे लोग आते थे वो अपनी चीज़ें भी यहाँ पर सेल कर देते थे। तो देखिए इस टाइम पर भी एक सम्मता, सम्मता मतलब सम्मता और जो ज़मींदार हैं उनको ही सम्मता को ही ज़मींदार बोला जाता था। तो ये अपने जो है फोर्टिफाइड प्लेसेस इन्होंने अपने बना पैलेसेस बना लिए थे, अपने महल बना लिए थे फोर्टिफाइड। फोर्टिफाइड मतलब एक तरीके से सुरक्षात्मक जो दीवार बना देते हैं अपने महल के चारों तरफ, उसको बोलते हैं हम किलेबंदी कर देना। ये भी जो है टैक्स लेवी करते थे, जो दूसरे ट्रेडर होते थे उनके ऊपर जो आर्टिशन होते थे और जो लैंड पर काम करने वाले छोटे छोटे जो किसान पीजेंट्स होते थे उनके ऊपर भी ये टैक्स लेवी कर देते थे। और जो इनके जो इनकी एरिया से जो गुजरते थे ट्रेड करने वाले जो ट्रेडर, तो उनसे भी ये क्या करते थे, टैक्स कलेक्ट करते थे। और ये जो है टेम्पल्स के अंदर भी डोनेट भी कर देते थे, कुछ अपना लैंड का हिस्सा जो है वो डोनेट कर देते थे ताकि वहाँ से जो है अपना रेवेन्यू कलेक्ट किया जा सके टेंपल के द्वारा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सिटी मार्केट, ये इस तरीके से ये लगी हुई है, हाट लगे हुए हैं, ये छोटी छोटी दुकानें आप देख सकते हैं, इनको हाट बोला जाता है। तो ये यहाँ पर जो है एक मार्केट का दृश्य दिखाया गया है। एक वुड कार्वर हैं जो वुड के ऊपर जो है अपनी कलाकृति को यहाँ पर उखेर रहे हैं, तो ये वुड कार्वर देख सकते हैं। आगे देखिए टैक्सेस ऑन मार्केट्स, मार्केट्स के अंदर जो टैक्सेस लगते थे उनके बारे में बताया गया है। राजस्थान के के अंदर एक इंस्क्रिप्शन मिली है जिसके अंदर बताया गया है कि जो टैक्स हैं वो अलग अलग काइंड्स में लिया जाता था, मतलब अलग अलग टाइप से, ज़रूरी नहीं है कि वो कैश में लिया जाता था, दूसरे जो तरीके हैं उनसे भी लिया जा सकता है। जैसे कि कोई शुगर बनाने वाला तो उससे शुगर या जैगरी लिया जा सकता है, डाइस थ्रेड लिया जा सकता है, कॉटन का कपड़ा लिया जा सकता है, on coconut, salt, groundnuts, butter, sesame oil और इसके साथ साथ ऑन क्लोथ। तो इसी तरीके से इन सब पर जो है टैक्स लगता था और ज़रूरी नहीं है कि ये टैक्स जो है वो कैश में पे किया जाए, इनमें से कुछ हिस्सा जो है जो प्रोड्यूसर थे वो इनमें से अपना अपनी ही प्रोडक्शन में से कुछ हिस्सा जो है टैक्स के रूप में पे कर देते थे। इसी तरीके से TRADERS जो ट्रेड करने वाले थे उनके ऊपर भी टैक्स लगता था, जो जो अपनी मेटल गुड्स उनको सेल करते थे, डीसल्टीज, ऑयल, कैटल फोडर, इस तरीके से ग्रेन्स वगैरह जो सेल करते थे उनके ऊपर भी ये टैक्सेस वगैरह उस टाइम पर भी लगते थे। आगे देखिए ट्रेडर जो है वो बिग और स्मॉल दोनों टाइप के यहाँ पर आ, होते हैं। तो इसमें जो है बंजारा को भी ट्रेडर के अंदर इंक्लूड किया जाता है। तो देखिए मेनली बंजारा, इसके ऊपर भी जो है एक दो बार क्वेश्चन पूछा गया है कि बंजारा जो है वो मेनली क्या थे, तो ये जो है मेनली क्या थे, ट्रेडर थे, तो ये ट्रेड करते थे। तो देखिए इनमें से कुछ एक ट्रेडर थे जो वो हॉर्सेस का ट्रेडर करते थे, हॉर्सेस मतलब घोड़ों का, और ये जब घोड़े का ट्रेड करने जाते थे तो ये अपनी खुद की एसोसिएशन बनाते थे। एसोसिएशन बनाने के बाद ये अपना एक हेडमैन चुनते थे, वही हेडमैन क्या करता था, इन्हीं के इन सब के बिहाफ पर नेगोशिएट करता था, एक तरीके से एग्रीमेंट करता था ताकि जिनको हॉर्सेस बेचे जा रहे हैं उनके साथ जो है अच्छे से लेन देन जो है वो किया जा सके। इन TRADERS को काफ़ी सारे किंगडम से जो है इनको गुजरना होता था, काफ़ी सारे फॉरेस्ट से इनको गुजरना होता था, इसलिए जो है इनके लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्की भी हो जाता था, क्योंकि उस टाइम पर जो है आप देख सकते हैं कि चोर डाकू लुटेरे वगैरह भी अगर इनको मिल जाते हैं फॉरेस्ट वगैरह में तो उनसे अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए ये मेनली क्या करते थे, कारवांस के अंदर यात्रा करते थे, मतलब काफ़ी सारे लोग मिलकर आपस में यात्रा करते थे। ये फॉर्म्ड गिल्ड्स, इसी को गिल्ड बोला जाता था, मतलब एक ग्रुप था, ग्रुप ऑफ TRADERS था जो जाकर क्या करता था, कारवां के अंदर यात्रा करता था और इस तरीके से जहाँ पर इन्होंने जिस मार्केट में जाकर अपना सामान बेचना होता था तो वहाँ पर ये चले जाते थे। काफ़ी लंबे टाइम तक इनकी यात्रा चलती थी। तो देखिए कुछ एक गिल्ड्स के यहाँ पर जो है नाम भी दिए गए हैं कि ये साउथ में जो है, साउथ इंडिया के अंदर जो गिल्ड्स बनाई जाती थी ट्रेडर के द्वारा, इनमें दो के जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम जो है यहाँ पर दिए गए हैं। एक तो है मणिग्रामम और दूसरा है नानादेसी। अगर आपसे पूछा जाए कि ये टर्म जो है वो भी एग्जाम में पूछी जा सकती है कि ये मणिग्रामम और नानादेशी क्या चीज़ है, तो ये एक तरीके से गिल्ड्स के नाम दिए गए हैं जो कि साउथ इंडिया के अंदर साउथ इंडिया के अंदर फॉर्म की गई थी। और ये काम कहाँ करती थी, ये पेनिनसुला, जो हमारा पेनिनसुलर कौन सा है, पेनिनसुलर रीजन कौन सा है, ये नीचे वाला रीजन जो तीन, तीनों तरफ से पानी से घिरा हुआ है, इंडिया का जो नीचे वाला रीजन है उसको पेनिनसुलर रीजन कहा जाता है। इस पेनिनसुला के अंदर और इसके साथ साथ जो साउथ ईस्ट एशिया है उसके अंदर भी, और इसके साथ साथ चाइना के अंदर, मतलब साउथ ईस्ट एशिया कौन सा, ये इधर म्यांमार और इंडोनेशिया और इस तरफ का जो रीजन है ना वो सारा का सारा साउथ ईस्ट एशिया के अंदर आता है। ऊपर से चाइना, इनके अंदर भी ये सारे ये जो है ये जो गिल्ड्स थे वो ट्रेड करने के लिए जाते थे, इसलिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है ये दोनों। आगे देखिए कुछ कम्युनिटीज़ हैं जैसे चेटियार, चेटियार्स और मारवाड़ी ओसवाल्स, ये भी कुछ ट्रेडिंग ग्रुप्स हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा ट्रेड के अंदर इन्वॉल्व थे। गुजराती TRADERS के नाम भी आते हैं, हिंदू बनियाज और मुस्लिम बोहराज, ये भी काफ़ी ज़्यादा जो है ट्रेडिंग कम्युनिटीज़ हैं, काफ़ी मात्रा में ये ट्रेड करती थी। और ये ट्रेड किसके थ्रू करती थी, ये देखिए Red Sea, Persian Gulf, East Africa और साउथ ईस्ट एशिया और चाइना, इन रीजन के अंदर जो है ये क्या करती थी, यहाँ पर ट्रेड करती थी। ये क्या करते थे, सोल टेक्सटाइल एंड स्पाइसेस, क्योंकि इंडिया के अंदर जो कॉटन टेक्सटाइल है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता था और स्पाइसेस जो हैं वो भी काफ़ी मात्रा में यहाँ पर आ, उगते थे, तो इस वजह से इनके अंदर ये क्या करते थे, इनको सेल करते थे और इनके बदले में वहाँ से क्या परचेज करते थे, gold, ivory from Africa, Africa से गोल्ड और आइवरी आता था, और इसके साथ साथ spices, tin, Chinese blue pottery, ये सारी की सारी, और सिल्वर, ये साउथ ईस्ट एशिया और चाइना से आते थे। तो इस तरीके से इनके द्वारा ट्रेड किया जाता था। इसको एक मैप के थ्रू देख लेते हैं कि कैसे ये जो ट्रेड किया जाता था। अभी देखिए ये रेड सी वाला रीजन कौन सा है, देखिए यहाँ पर ये पेनिनसुलर रीजन है, यहाँ की बात हो रही है। तो पेनिनसुलर रीजन के अंदर जो यहाँ पर ट्रेडर जो रहते थे वो इसके थ्रू यहाँ पर, इस कोस्ट के थ्रू यहाँ पर ट्रेड करते थे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं रेड सी इसके अंदर, और इसके साथ साथ यहाँ पर गल्फ ऑफ होर्मुज़, यहाँ पर है गल्फ ऑफ होर्मुज़, तो यहाँ पर ये सारे के सारे इधर ट्रेड करते थे। चाइना का रीजन आप देख सकते हैं और ये साउथ ईस्ट एशिया का रीजन आप देख सकते हैं। ये देखिए ये साउथ ईस्ट एशिया है और इसके अंदर बर्मा, लाओस, वियतनाम और इसके साथ साथ कंबोडिया, मलेशिया, सिंगापुर और इंडोसिया, इंडोनेशिया, ये सारा का सारा रीजन इसके अंदर आता है। तो इस तरीके से यहाँ पर ट्रेड होता था। आगे देखिए जो वेस्ट कोस्ट है इंडिया की, जो वेस्ट कोस्ट है अभी हमने देखा, ये देखिए ये वेस्ट कोस्ट है इंडिया की, ये जो कि अरेबियन सी के साथ लगती है। यहाँ पर जो है मेनली कौन कौन से लोगों ने रहना शुरू किया था जो कि ट्रेड करते थे, क्योंकि सी के थ्रू ट्रेड होता था, सी के थ्रू होकर जाता था, समुद्र के थ्रू। तो यहाँ पर देखिए mainly Arab, Persian, Chinese, Jewish और सीरियन क्रिश्चियन ट्रेडर, इन्होंने सबने अपने यहाँ पर जो है एक तरीके से घर बनाने शुरू कर दिए, क्योंकि इनको ट्रेड करना होता था, तो इसलिए इन्होंने मेनली जो है इन्हीं रीजन के अंदर रहना शुरू किया। इंडियन के जो स्पाइसेस हैं, इंडिया के अंदर स्पाइसेस काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होते थे और कॉटन जो उनके क्लोथ जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर इंडिया के अंदर प्रोड्यूस किए जाते थे।
तो इनको जो है रेड सी पोर्ट के अंदर एक तरीके से बेचा जाता था और परचेज किसके द्वारा किया जाता था, फिर इटालियन जो ट्रेडर हैं उनके द्वारा परचेज किया जाता था और जिसकी वजह से फिर ये यूरोपियन मार्केट के अंदर जाते थे। तो देखिए यहाँ से जो है इंडिया से ये सामान वगैरह परचेज करके इस रीजन से होते हुए ऐसे ये यहाँ पर ये स्वेज कनाल है, यहाँ पर स्वेज कनाल से होते हुए यहाँ पर इटली है, वहाँ पर ये सारे के सारे सामान परचेज करने के बाद ये पूरी की पूरी यूरोपियन मार्केट है, यहाँ पर ये सामान जाता था। और यूरोप के अंदर जो इंडिया का कॉटन टेक्सटाइल है और इसके साथ साथ जो इंडिया के स्पाइसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा फेमस थे, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थे, मतलब काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी। और इसी वजह से फिर जब यहाँ पर जो है इनको यूरोपियंस जो है जब ये सारे के सारे प्रोडक्ट यूज़ कर रहे थे तो उनको लगा कि उन्हें भी जो है इंडिया के इंडिया के अंदर जाना चाहिए और वहाँ से ये सारी चीज़ें परचेज़ करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ से जैसे जैसे यहाँ से ये सामान जाता था तो ये आपस में जो है बीच में कई सारे टैक्स जो है राजा कलेक्ट करते थे आपस में, तो उनकी वजह से क्या होता था कि इसके दाम जो है वो बढ़ जाते थे और उसके बाद भी ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट यहाँ पर कमाते थे। इसलिए यूरोप के अंदर से काफ़ी सारे जो TRADERS हैं वो फिर आए और उन्होंने जो है इंडिया का रास्ता खोजा और इंडिया के अंदर डायरेक्ट जो है वो ट्रेड करना स्टार्ट किया। तो देखिए यहाँ पर स्पाइसेस जो है वो ट्रॉपिकल क्लाइमेट के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छे से होते हैं। इंडिया का जो क्लाइमेट है, इंडिया जो है एक तरीके से ट्रॉपिक रीजन के अंदर पड़ता है, तो ये ट्रॉपिकल क्लाइमेट में काफ़ी अच्छे से पैदा होते हैं, जैसे पेपर, सिनामम, नेटमंग, ड्राइड जिंजर, इस तरीके के जो स्पाइसेस हैं, मसाले वगैरह होते हैं जो, वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर प्रोड्यूस होते हैं। और ये जो है यूरोपियन कुकिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से इम्पोर्टेंट माने जाते थे और उनके लिए काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से अट्रैक्टिव भी थे। जो कॉटन क्लॉथ है वो भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव था और ये कुकिंग में इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे स्पाइसेस को। इस वजह से जो यूरोपियन ट्रेडर हैं वो एक तरीके से इंडिया की तरफ उन्होंने बढ़ना स्टार्ट किया। आगे देखिए काबुल का एक काबुल के बारे में भी बताया गया है। देखिए काबुल जो अफगानिस्तान के अंदर है, ये देखिए अफगानिस्तान यहाँ पर, ये इस रीजन के अंदर है। तो काबुल जो है वो काफ़ी ज़्यादा रग्ड और माउंटेनियस लैंडस्केप है। यहाँ पर यहाँ पर माउंटेन बहुत ज़्यादा है और इसको क्रॉस करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है, पैदल यात्रा करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है इसके अंदर। तो ये अफगानिस्तान के अंदर है। ये उस टाइम पर जो है काफ़ी पॉलिटिकल और कॉमर्शियली इंपॉर्टेंट था। सिक्सटीन सेंचुरी के दौरान ये काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकली और कॉमर्शियली इंपॉर्टेंट था। जो काबुल और कांधार है दोनों अफगानिस्तान के अंदर है। ये सिल्क रूट के साथ लिंक्ड थे, मतलब सिल्क रूट जो है इन दोनों सिटीज़ से होकर जाता था और इस वजह से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी था ये। आगे देखिए इसके अंदर जो है ट्रेड किया जाता था हॉर्सेस का, हॉर्सेस का यहाँ पर ट्रेड होता था। यहाँ पर एक डायमंड मर्चेंट है जिनका नाम जीन बैप्टिस्ट, ये इनका नाम दिया गया है। ये बताते हैं कि यहाँ पर जो काबुल के अंदर हॉर्स का ट्रेड जो है अराउंड थर्टी थाउजेंड एनुअली होता था और उस टाइम पर थर्टी थाउजेंड अमाउंट जो है वो बहुत ज़्यादा होती थी, काफ़ी ह्यूज सम होता था उस टाइम पर ये।
इसके साथ साथ जो है यहाँ पर जो है क्या होते थे, कैमल्स, कैमल्स आते थे यहाँ से, इसके dried fruits, dates, carpets, silk और फ्रेश फ्रूट्स, मतलब काबुल से जो है दूसरी कंट्रीज़ के अंदर जो है यहाँ से पहुँचाया जाता था थ्रू कैमल्स, कैमल्स के थ्रू। आगे देखिए यहाँ पर स्लेव्स को भी सेल किया जाता था, जो दास वगैरह होते थे वो भी यहाँ पर सेल किए जाते थे। तो आप देख सकते हैं कि काबुल भी जो है काफ़ी ज़्यादा जो है कॉमर्शियली एक तरीके से सेल एंड परचेज के लिए काफ़ी अच्छा जो टाउन जो है वो माना जाता था, सिटी माना जाता था। आगे देखिए क्राफ्ट्स, क्राफ्ट्स कौन कौन से थे TOWNS के अंदर। आ, सबसे पहले बात करें तो बिदार, बिदार जो रीज़न है जो कि हमने जब इंडिया का स्टार्टिंग में इंपॉर्टेंट जब शहर देख रहे थे तो उस टाइम पर हमने बिदार को देखा था। तो यहाँ पर देखिए मेनली जो वर्क किया जाता है कॉपर और सिल्वर का है, जिसको बिदरी, बिदरी भी बोला जाता है। तो बिदरी जो है एक तरीके से बिदार के अंदर जो वहाँ के क्राफ्ट पर्सन जो कॉपर और सिल्वर का वर्क करते हैं उसको बिदरी बोला जाता है। इसको आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए इस तरीके से जो है ये कैंडल स्टैंड बनाया हुआ है ब्रास का यूज़ करते हुए, जिसपे ब्लैक ओवरी, ब्लैक थोड़ा सा कलर जिसके अंदर दिख रहा है आपने, तो ये देख रहे एक तरीके से बिदरी का वर्क दिखाया हुआ है। आगे देखिए पंचाल्स और विश्वकर्मा कम्युनिटी, जो पंचाल और विश्वकर्मा कम्युनिटी है इनके अंदर मेनली जो है gold smith, bronze smith, black smith, masons और कारपेंटर्स, ये सारे के सारे काम करते थे इन कम्युनिटी के अंदर। अब देखिए कि ये जो है मेनली किसके लिए काम करते थे, ये टेम्पल्स को बिल्ड करने में काफ़ी ज़्यादा इनका इंपॉर्टेंट रोल होता था, क्योंकि ये इनका जो है गोल्ड से रिलेटेड, ब्रॉन्ज से रिलेटेड, ब्लैक स्मिथ, ये सारे के सारे काम जो है मेनली टेम्पल के अंदर ये सारी की सारी चीज़ें जो है यूज़ होती थी, इसी वजह से इनका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल था। इसके साथ साथ राजा के जो पैलेसेस वगैरह हैं, बिग बिल्डिंग्स बनाने के लिए भी, टैंक्स और रिजर्वॉयर बनाने के लिए भी इनको काफ़ी ज़्यादा एसेंशियल माना जाता था। आगे देखिए दो टाइप के जो यहाँ पर कम्युनिटी दी गई है, एक सेलियार और एक कई कोलार। कई कोलार और सेलियार, ये कौन है? ये वीवर कम्युनिटी है, वीवर कम्युनिटी है। देखिए इस तरीके की टर्म भी आ सकती है एग्जाम में कि सेलियार और कई कोलार जो है वो किस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पर आपको बोल सकते हैं TRADERS हैं, वीवर्स हैं, तो या कुछ और जो है यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया जा सकता है। तो याद रखना है कि ये वीवर्स हैं और उस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा प्रोस्परस कम्युनिटीज़ होती थी, ये दोनों काफ़ी ज़्यादा प्रोस्परस कम्युनिटी थी। आगे देखिए कि इस टाइम पर जो है आपने देखा कि जो कॉटन है, तो कॉटन टेक्सटाइल है वो काफ़ी ज़्यादा इस टाइम पर फ्लोरिश हुआ था। तो इस वजह से यहाँ पर क्या हो गया कि कॉटन की जो क्लीनिंग है, स्पिनिंग और डाइंग, ये काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से स्पेशलाइज्ड क्राफ्ट बन गया। यानी एक जो कि एक ही व्यक्ति सारे काम नहीं करेगा, क्लीनिंग जो है उसके लिए अलग से व्यक्ति जो है उसके ऊपर उसका अलग से अपना काम है, स्पिनिंग का अलग से काम है और डाइंग का अलग से काम है। एक तरीके से हर एक व्यक्ति ने अपने अंदर इन्होंने हर एक जो क्राफ्ट पर्सन है उन्होंने इसके अंदर क्या करी थी, स्पेशलाइजेशन हासिल कर ली थी। कि जैसे डॉक्टर होते हैं ना, किसी एक स्पेशलाइज, जैसे डेंटिस्ट होता है वो दांतों का स्पेशलिस्ट होता है, इसी तरीके से क्लॉथ की क्लीनिंग करनी है तो उसके लिए अलग से स्पेशलिस्ट होते थे, ऐसी स्पिनिंग करनी है तो उसके लिए अलग से स्पेशलिस्ट, तो एक तरीके से स्पेशलाइज्ड वर्क हो गया था ये।
ये आप देख सकते हैं किस तरीके से वीविंग की गई है। ये उस टाइम पे मशीनें वगैरह नहीं होती थी। शोल है उसका बॉर्डर किस तरीके से बनाया है इन्होंने। आगे देखिए TOWNS का जो फॉर्चून है वो कैसे चेंज होता है, किस तरीके से TOWNS जो हैं एक बार में प्रोस्परस हो जाते हैं और उसके बाद जो है उनका डिक्लाइन हो जाता है। गुजरात का एक नगर है अहमदाबाद। तो देखिए अहमदाबाद काफ़ी ज़्यादा एक कॉमर्शियल सिटी बन चुका था। अब जब जो तंजौर वगैरह ये साइज़ में काफ़ी ज़्यादा श्रिंक हो चुके थे और मतलब एक तरीके से इनकी इंपॉर्टेंस कम हो चुकी थी, उस टाइम पर अहमदाबाद जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से टाउन फ्लोरिश होकर सामने आया। इसी तरीके से जो मुर्शिदाबाद है जो कि वेस्ट बंगाल के अंदर है, जो कि भागीरथी रिवर के बैंक पर पड़ता है, किनारे पर पड़ता है, तो एक तरीके से इसको भी सेंटर ऑफ सिल्क बोला जाता था, यानी सिल्क की यहाँ पे अच्छी प्रोडक्शन होने लगी थी और इसको जो है बंगाल की कैपिटल भी बना दिया गया था 1704 के अंदर। लेकिन धीरे धीरे जो है अलग से जो इंग्लैंड के अंदर से जो काफ़ी सारे TRADERS जो हैं यहाँ पर व्यापार करने के लिए आए, तो उनसे काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन का सामना करना पड़ा। और क्योंकि यहाँ पर जो है मशीनों के द्वारा कपड़े का निर्माण होता था इंग्लैंड से, तो इस वजह से जो है यहाँ का जो मुर्शिदाबाद के अंदर जो इस तरीके से ये फ्लोरिश हुआ टाउन था, वो एक तरीके से उनका डिक्लाइन होना वहाँ पर स्टार्ट हो गया, क्योंकि यहाँ के व्यूवर्स को जो है काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन का सामना करना पड़ा था। आगे देखिए यहाँ पर एक क्लोजर लुक दिया गया है हम्पी के बारे में, मसूलीपट्टनम के बारे में और सूरत के बारे में। इनके बारे में थोड़ा थोड़ा हम देख लेते हैं कि कैसे जो है हम्पी एक तरीके से पहले प्रोस्परस था और बाद में जो है डिक्लाइन हुआ, तो इनके बारे में हम देखते हैं। तो देखिए हम्पी जो है ये कर्नाटका के अंदर एक टाउन है। तो देखिए ये काफ़ी ज़्यादा आर्किटेक्चर के रूप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर जो है बिल्डिंग्स वगैरह और आर्किटेक्चर का काफ़ी ज़्यादा निर्माण यहाँ पर करवाया गया था। और ये किस रीजन के अंदर पड़ता है, ये पड़ता है जो कृष्णा और तुंगभद्रा, कृष्णा और तुंगभद्रा जो रिवर हैं उनके बेसिन के अंदर ये पड़ता है। और ये जो है विजयनगरा एम्पायर का न्यूक्लियस, एक तरीके से उसके न्यूक्लियस की तरह काम करता था, जिसको थर्टीन थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स के अंदर एस्टेब्लिश किया गया था, यानी विजय एम्पायर जो कि फाउंड हुआ था 1336 के अंदर। और उस टाइम पर जो है हम्पी काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से न्यूक्लियस की तरह था विजय एम्पायर, विजयनगर एम्पायर के लिए। और ये काफ़ी ज़्यादा वेल फोर्टिफाइड सिटीज़ थी, मतलब काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर फोर्ट्स वगैरह बनाए गए, काफ़ी ज़्यादा बिल्डिंग्स इसके अंदर बनाई गई। और सबसे मेन बात जो है कि इसके अंदर कोई भी सीमेंटिंग एजेंट का यूज़ नहीं किया गया, मतलब सीमेंट वगैरह का यूज़ नहीं किया गया इसके अंदर। और एक तरीके से मोर्टार, मोर्टार मतलब जो आ, जो भी ईंटें वगैरह होती है, पत्थर वगैरह होता है, उसको तोड़ने वगैरह के लिए, उसके अंदर छेद वगैरह करने के लिए जिन उपकरणों का प्रयोग किया जाता है, तो वो सारे के सारे उपकरण उस टाइम पर नहीं होते थे, लेकिन फिर भी जो है इसको बिल्कुल अच्छे से बनाया गया है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो टेक्निक यूज़ की गई है वो इंटरलॉकिंग टेक्निक यूज़ की गई है। इस टेक्निक का यूज़ करते हुए बिना किसी सीमेंटिंग एजेंट के और मोर्टार के इन्होंने काफ़ी अच्छी बिल्डिंग्स जो हैं वो यहाँ पर बनाई गई हैं। यहाँ का आर्किटेक्चर जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टिंक्टिव है, ये हमने देख ही लिया, क्योंकि कोई सीमेंटिंग एजेंट नहीं है, उसके बाद भी कितने अच्छे तरीके से इन्होंने जो है आर्किटेक्चर को बनाया है। आगे देखिए काफ़ी सारी जो है यहाँ पर आर्चेस, डोम और पिलर्स, हॉल्स, इन सब का यूज़ किया गया है रॉयल कॉम्प्लेक्सेस की बिल्डिंग जो बनाई गई है उनके अंदर। काफ़ी सारे ऑर्चर्ड्स, गार्डन्स, ये सारे के सारे इन्होंने बनाए हैं और इनके अंदर काफ़ी सारे जो स्कल्पचर मोटिव मोटिव्स हैं, मोटिव्स मतलब जो छोटे मोटे डिज़ाइन हम बना देते हैं, जैसे लोटस के डिज़ाइन, यानी जो लोटस का फूल होता है, फ्लावर होता है, उसको बार बार उकेरा जाता है, कोरबेल्स, इनको उकेर कर जो है काफ़ी सारे जो मोटिव्स हैं वो यहाँ पर बनाए गए हैं और इनकी शोभा को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाया गया है। आगे देखिए कि जब भी इनका हे डे मतलब जब भी ये प्रोस्परस था, ये किस टाइम पर था हम्पी काफ़ी ज़्यादा प्रोस्परस, ये था फिफ्टीन एंड सिक्सटीन सेंचुरी के दौरान। तो उस टाइम पर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कमर्शियल और कल्चरल जो एक्टिविटीज़ हैं वो होती थी। देखिए मूर्स, मूर्स एक टर्म है, इसको आप याद रख सकते हैं कि ये किसको दिया गया है, a name collectively used for Muslim merchant. जो मुस्लिम मर्चेंट है उनको कलेक्टिवली मूर्स के नाम से बोला जाता है। चेटीज़, चेटीज़ जो है ये ट्रेडर थे जो कि आए थे कहाँ से, जो कि मलेशिया रीजन से, एक तरीके से तमिल जो पीपल हैं उनकी ही एक कम्युनिटी है ये, लेकिन ये मलेशिया एंड सिंगापुर के अंदर लाई करती है। आगे इसके साथ साथ agent of European trader, European trader के जो एजेंट है जैसे कि पुर्तगीज़, ये भी जो है हम्पी की मार्केट के अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा इनकी भीड़ थी, मतलब ये सारे के सारे जो है यहाँ पर ट्रेड करने आते थे। जो भी हमने देखा मुस्लिम मर्चेंट्स, मूर्स जिनको बोला गया, चेटीज़, और इसके साथ साथ जो यूरोपियन TRADERS हैं जैसे पुर्तगीज़ वगैरह, इंग्लिश, ये सारे के सारे हम्पी की मार्केट के अंदर देखे जा सकते हैं। यहाँ के जो टेम्पल्स थे वो काफ़ी ज़्यादा कल्चरल एक्टिविटी के हब थे और यहाँ पर देवदासीज जो हैं, देवदासी मतलब जो टेम्पल के अंदर जो डांस करती हैं, तो वो जो है डेटीज़ के लिए और यहाँ के जो रॉयल यानी जो किंग वगैरह हैं उनके लिए और जो मासिस हैं उनके लिए यहाँ पर डांस परफॉर्म करती थी इन पिलर्ड हॉल के अंदर। और ये कौन सा टेम्पल है यहाँ पर, विरूपक्षा, विरूपक्षा जो कि शिवा, शिवा का टेम्पल है कहाँ, हम्पी के अंदर, और वहीं पर ये देवदासी वगैरह ये वाला जो डांस है वो भी परफॉर्म किया जाता था। यहाँ पर महानवमी फेस्टिवल जिसको हम नवरात्रि फेस्टिवल भी बोलते हैं उसको भी मनाया जाता था। आज हम इसको नवरात्रि बोलते हैं तो उस टाइम पर इसको महानवमी फेस्टिवल यहाँ पर बोला जाता था, उसको भी हम्पी के अंदर सेलिब्रेट किया जाता था। और ये कैसे पता लगा, क्योंकि आर्कियोलॉजिस्ट को यहाँ पर क्या मिला है, महानवमी का एक प्लेटफॉर्म मिला है जहाँ पर क्या करता था, जो किंग है अपने गेस्ट का स्वागत करता था और उनसे जो है जो भी उसके सबॉर्डिनेट और चीफ होते थे जो उसके लिए ट्रिब्यूट्स लेकर आते थे उनको एक्सेप्ट करने के लिए इस प्लेटफॉर्म का यूज़ करता था। आगे देखिए हम्पी का फॉल हो जाता है जब विजयनगर जो एम्पायर है उसको डिफीट कर दिया जाता है। जो डेक्नी सुल्तान है इन 1565 के अंदर, ये सुल्तान कौन कौन से, गोलकुंडा, बीजापुर, अहमदनगर, बेरार, बिदार, इनके द्वारा जब इनके ऊपर अटैक किया जाता है तो बार बार जब अटैक होने के बाद विजयनगर एम्पायर जो है वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर पड़ जाता है और हार जाता है और उसके बाद हम्पी का भी क्या हो जाता है, एक तरीके से डाउनफॉल हो जाता है। तो देखिए ये एक टावर दिखाया गया, वॉच टावर, जिसके ऊपर खड़े होके हम जो है आसपास के दृश्य को निहार सकते हैं, देख सकते हैं कि क्या चल रहा है। तो ये वॉच टावर है और ये आप देख सकते हैं एक ब्रोकन वॉल।
ये। और ये इंटरलॉकिंग पैटर्न आप देख सकते हैं, ये देखिए आपस में इंटरलॉक करके किस तरीके से किस ईंट को किस तरीके से ब्रिक्स को ऐसे लगाया गया, और ये इंटरलॉकिंग पैटर्न है, यहाँ पर किसी भी सीमेंट एजेंट का यूज़ नहीं किया गया। आगे देखिए एक स्टोन चैरियट दिखाया गया, विट्ठला टेम्पल का स्टोन के द्वारा बनाया गया एक चैरियट है, रथ दिखाया गया जो कि स्टोन को काट करके बनाया गया, विट्ठला टेम्पल के अंदर है ये। आगे देखिए फोर्टिफाइड सिटी, एक पुर्तगीज ट्रेवलर है जिनका नाम है डोमिंगो पीस। ये हम्पी के बारे में बताते हैं कि हम्पी जो है एक एंट्रेंस गेट है, किसके लिए, जो गोवा से, गोवा के अंदर से आ, मतलब जो दूसरी कंट्री से आते हैं लेकिन गोवा के थ्रू होकर आते हैं, कम फ्रॉम गोवा, तो उनके लिए एक तरीके से एंट्रेंस गेट है ये। और इसके अंदर जो किंग है उसके द्वारा काफ़ी ज़्यादा इस के अंदर काफ़ी ज़्यादा फोर्टिफाइड जो बिल्डिंग्स हैं, वॉल्स हैं और टावर्स हैं वो बनाए गए हैं। किसके द्वारा, यहाँ के किंग्स के द्वारा बनाए गए हैं। और इन्होंने जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग मशीनरी मतलब चिनाई का यूज़ किया, चिनाई करते हैं ना मकान वगैरह बनाने के लिए, तो उसका काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मशीनरी का यूज़ किया है। काफ़ी ज़्यादा इन्होंने ब्यूटीफुल रोज ऑफ बिल्डिंग्स बनाई गई हैं और विद फ्लैट रूफ्स, और रूफ कैसी है उनकी, फ्लैट, इस तरीके से फ्लैट रूफ के साथ, रूफ के साथ इन्होंने क्या किया, बिल्डिंग्स जो हैं वो बनाई हैं। ये कहाँ से पता लगता है, ये हमें पुर्तगीज़ ट्रैवलर आए हैं, उन्होंने हम्पी के बारे में अपना डिस्क्रिप्शन दिया था, उसके वहाँ से पता लगता है। आगे देखिए Surat, gateway of the west, यानी वेस्ट की तरफ अगर आपने जाना है, यानी इंडिया है, इंडिया के अंदर अगर वेस्ट की तरफ आपने इस तरफ जाना है, वेस्ट एशिया की तरफ, तो सूरत जो है उसका गेटवे माना जाता था। सूरत जो है वो गुजरात के अंदर है। तो देखिए एक बार हम जो है मैप के अंदर देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये इंडिया का मैप है, तो यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर यहाँ पर सूरत है। और ये देखिए ये गल्फ ऑफ खंबात है, यहाँ से होकर ही सारा का सारा जो ट्रेड है मेनली सूरत से होकर इधर जाता था। तो ये सूरत, तो देखिए सूरत जो है वो गुजरात के अंदर है, इसको बोला जाता है emporium of the western trade. अब एम्पोरियम क्या होता है, देखिए एम्पोरियम ऐसी जगह होती है जहाँ पर आ, मतलब एक तरीके से लार्ज मार्केट आप बोल सकते हैं, जहाँ पर चीज़ों का परचेज एंड सेल होता है। तो देखिए ये जो है यहाँ से क्या किया जाता था, सूरत के अंदर जो है आ, सूरत से ही कैम्बे, जो ग, जो कैम्बे है जिसको गल्फ ऑफ खंबात भी बोला जाता है, आजकल हम खंबात बोलते हैं, उस टाइम गल्फ ऑफ कैम्बे, वहाँ से लेकर जो है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ट्रेड होता था। आगे देखिए बाद में जो है अहमदाबाद के अंदर भी इसी तरीके से होने लगा। आ, सूरत जो है उसको गेटवे माना जाता है, किसके साथ, अगर आपने वेस्ट एशिया के साथ आपने ट्रेड करना है तो उसके लिए इसको गेटवे माना जाता है एक तरीके से। ये वेस्ट एशिया से ट्रेड किसके थ्रू थ्रू किया जाता है, ये किया जाता है गल्फ ऑफ होर्मुज, जिसको आज हम गल्फ ऑफ होर्मुज भी बोलते हैं। तो देखिए ये जो है एक तरीके से वेस्ट एशिया के अंदर पड़ती है।
जिसको हमने पीछे मैप के अंदर भी देखा था। तो यहाँ से जो है गेट ऑफ मक्का भी इसको बोला जाता है। गेट ऑफ मक्का ये कहाँ पर है? ये सऊदी अरेबिया के अंदर है। जहाँ पर हमने रेड सी देखा था वहीं पर है ये सऊदी अरेबिया के अंदर मक्का। तो वहाँ पर जो है काफ़ी सारे लोग जो हैं, जो मुस्लिम मेनली जो इस्लाम धर्म को फॉलो करने वाले हैं, वो वहाँ पर इसके अंदर मक्का के अंदर ये उनका पवित्र स्थान है, तो वहाँ पर यात्रा करने के लिए जाते थे। तो मेनली यहाँ से शिप जो जाते थे उन्हीं के अंदर ये जाते थे, तो इस वजह से इसको गेट टू मक्का भी बोला जाता है। सूरत को आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है सूरत की। तो देखिए एम्पोरियम क्या होता है? A place where goods of diverse production centre are bought and sold. यानी कई जगह से जो है प्रोडक्शन सेंटर से गुड्स यहाँ पर सूरत के अंदर आती है और यहाँ पर फिर उनकी परचेजिंग एंड सेलिंग होती है, तो उसको बोलते हैं एम्पोरियम। तो सूरत जो है ऐसी चीज़ों को परचेज करने और सेल करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसको बोला जाता है एम्पोरियम। तो देखिए ये सिटी काफ़ी ज़्यादा कॉस्मोपॉलिटन है। कॉस्मोपॉलिटन मतलब यहाँ पर जो है कई सारी कास्ट और क्रीड के लोग जो हैं इकट्ठे यहाँ पर रहते थे, क्योंकि ट्रेड करते थे अलग अलग कम्युनिटी से, अलग अलग जगह से जो है यहाँ पर लोग आते थे ट्रेड करने के लिए, अपना सामान बेचने के लिए और ख़रीदने के लिए। तो इस वजह से इस इस सिटी को जो है एक तरीके से कॉस्मोपॉलिटन भी बोला जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पुर्तगीज़, डच और इंग्लिश, इन्होंने खुद की अपनी फैक्ट्रियाँ भी यहाँ पर एस्टेब्लिश की थी और इसके साथ साथ अपने वेयर हाउसेज भी सूरत के अंदर एस्टेब्लिश किए थे। एक इंग्लिश क्रॉनिकलर हैं जो कि ओवेंटन, जिन्होंने सूरत के बारे में जो है लिखा है इन 1689 के अंदर। तो इन्होंने लिखा है कि एक टाइम पर अगर आप किसी भी टाइम पर यहाँ पर देखते हैं तो कम से कम हंड्रेड शिप आप यहाँ देख सकते हैं फ्रॉम डिफरेंट कंट्री। यानी कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही रही होगी ये सिटी कि एक ही टाइम पर जिस भी टाइम आप यहाँ देखें कम से कम जो है आपको हंड्रेड शिप्स जो हैं वो एक ही टाइम पर मिल जाएंगे। यानी एक आता है तो दूसरा चला जाता है, तो एक आता है तो दूसरा चला जाता है। इस तरीके से जो है यहाँ पर हर टाइम हंड्रेड जो शिप्स हैं, जहाज़ हैं, वो आप आसानी से देख सकते थे। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रिटेल और होलसेल शॉप भी हैं जो कि सेल करती हैं कॉटन टेक्सटाइल को, रिटेल छोटे लेवल पर और होलसेल काफ़ी बड़े लेवल पर जो सेल करती हैं। टेक्सटाइल, सूरत का जो टेक्सटाइल है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है for their gold laces, border zari, यानी जरी का जो काम होता है। मान लिया जो कपड़ा है, कपड़े के चारों तरफ किनारे के ऊपर जो है गोल्डन कलर में जो जरी कर दी जाती है, जरी जो कढ़ाई वगैरह की जाती है गोल्डन कलर में, तो उसको बोला जाता है जरी। और ये काफ़ी ज़्यादा फेमस भी था किसके अंदर, वेस्ट एशिया के अंदर, अफ्रीका के अंदर और यूरोप के अंदर। मतलब ये जरी वाला वर्क जो है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस था। आजकल भी बहुत ज़्यादा मिलता है ये जरी वाला वर्क जो है किया जाता है, बॉर्डर के ऊपर जो कढ़ाई वगैरह की जाती है। इसके अंदर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रेस्ट हाउसेस भी यहाँ पर बनाए गए थे ताकि जो लोग आते थे अलग अलग जगहों से, वर्ल्ड की अलग अलग सिटी से जो लोग आते थे यहाँ पर रेस्ट कर सकते थे। और काफ़ी सारे यहाँ पर मैग्नीफिसेंट बिल्डिंग्स और पार्क्स भी यहाँ पर बनाए गए थे। काठियावाड़ सेठ और जो महाजन हैं जो कि एक तरीके से मनी चेंजर की तरह काम करते थे, ये भी काफ़ी सारे इनके ह्यूज बैंकिंग हाउसेस थे, मतलब एक तरीके से दूसरों को पैसा देने और उनका पैसा डिपॉजिट करने का काम भी ये करते थे सूरत के अंदर, जो काठियावाड़ सेठ और महाजन है इनके द्वारा। जो सूरत की हुंडईज हैं, हुंडी क्या होती हैं, आप बोल सकते हैं रिटर्न नोट होता है जिसके अंदर ये लिखा होता है कि मैंने जो है यहाँ पर इतने अपने पैसे जो हैं यहाँ पर डिपॉजिट कराए हैं और इसके बदले आप इस हुंडी को जो है कहीं और जाकर क्या कर सकते हैं, किसी और जगह पर प्रेजेंट कर सकते हैं और आपसे वहाँ से ये पैसा निकलवा सकते हैं। तो ये सूरत की जो हुंडीज़ है वो कहाँ पर मिली हैं, देखिए ये मिली हैं इजिप्ट की जो कैपिटल है कायरो वहाँ पर, और इसके साथ साथ बसारा इन इराक और अंतवर्प इन बेल्जियम। तो इतनी दूर दूर तक ये जो है सूरत के अंदर जो हुंडीज़ लिखी जाती थी वो इतनी दूर दूर तक मिली हुई हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आ, कितना ज़्यादा उस टाइम पर, एंशिएंट टाइम पर भी ट्रेड जो है वो होता था। आगे देखिए हुंडी मैंने आपको बता दिया कि एक तरीके का नोट होता है, रिकॉर्डिंग होती है, a deposit made by person, एक पर्सन ने अपना पैसा डिपॉजिट कराया और ये क्या कर सकता है, क्लेम इन अनदर प्लेस, इसको दूसरे प्लेस पर जाकर क्लेम कर सकता है by presenting record of the deposit, यानी ये हुंडी दिखाकर जो है अपना पैसा किसी दूसरी जगह से ले सकता है। आगे देखिए जो सूरत है वो डिक्लाइन होने लगा था सेवनटीन सेंचुरी के एंड तक। सेवनटीन सेंचुरी के एंड तक मतलब यहाँ तक ये जो है एंड होने लगा था। ऐसा क्यों? इसके काफ़ी सारे फैक्टर हैं। एक तो यहाँ पर मार्केट और प्रोडक्टिविटी का लॉस हो चुका था, मुगल एम्पायर जो है उसका डिक्लाइन होना स्टार्ट हो चुका था, पुर्तगीज़ जो है वो सी रूट के थ्रू जो है इंडिया के अंदर एंटर कर चुके थे और इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन का सामना करना पड़ रहा था। कहाँ से? बॉम्बे से, क्योंकि बॉम्बे के अंदर जो ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना हेडक्वार्टर शिफ्ट कर लिया था 1668 के अंदर, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी ने वहाँ पर अपना ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया था और जो मशीनों से बनने वाले जो प्रोडक्ट है वहाँ पर सेल करने स्टार्ट कर दिए थे और इस वजह से वहाँ की सूरत की जो मार्केट है वो शिफ्ट होकर बॉम्बे में शिफ्ट हो गई थी। इस वजह से वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन होना शुरू हो गया था। लेकिन अभी भी ये काफ़ी ज़्यादा हलचल भरा एक कॉमर्शियल सेंटर अभी भी है सूरत। आगे देखिए मसूलीपट्टनम के बारे में बात करते हैं कि मसूलीपट्टनम ये एक तरीके से फिश पोर्ट टाउन था, यानी यहाँ पर जो है फिशिंग बहुत ज़्यादा होती थी। और ये किस रीजन के अंदर पड़ता है? ये कृष्णा रिवर के अंदर पड़ता है। इसका, इसको हम मछलीपट्टनम के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर जो यूरोपियंस आए थे वो जो है मसूलीपट्टनम, मछली मछलीपट्टनम उनसे प्रोनाउंस नहीं होता था, वो प्रोनाउंस नहीं कर पाते थे और एक तरीके से उसको बोलते थे मसूलीपट्टनम, मसूलीपट्टनम। तो इस वजह से जो है इसका नाम जो है मसूलीपट्टनम जो है वो पड़ गया। आगे देखिए इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इंटेंस एक्टिविटी का सेंटर बन चुका था ये, क्योंकि ये जो है आंध्र प्रदेश का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्ट था। और यहाँ पर डच और इंग्लिश ने अपनी ईस्ट इंडिया कंपनी का जो कंट्रोल है यहाँ पर भी एस्टेब्लिश किया था मसूलीपट्टनम के अंदर, और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्ट है ये किसका, आंध्र प्रदेश का, ये हमने देखा। और यहाँ पर जो है डच ने अपना फोर्ट भी एस्टेब्लिश किया था, जिसकी वजह से इसकी इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा बढ़ गई थी। जो डच हैं, डच कहाँ से आए थे? ये नीदरलैंड से आए थे। तो इन्होंने अपनी जो है फोर्ट यहाँ पर एस्टेब्लिश किया, तो इसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा और भी ज़्यादा ट्रेडिंग एक्टिविटी होने लगी थी।
आगे देखिए जो कुतुब शाही है, कुतुब शाही मतलब जो गोलकुंडा के रूलर हैं, यहीं आंध्र प्रदेश के अंदर ही, तो इन्होंने जो है अपनी मोनोपोलीज बनाए रखने के लिए, मतलब रॉयल मोनोपोली, मोनोपोली मतलब ट्रेड के ऊपर अपना ही अधिकार, यानी दूसरी जो ये डच और इंग्लिश जो कंपनियां यहाँ पर आई है उन वो सारा का सारा ट्रेड ना हथिया ले, यानी सब कुछ उनके हाथों में ना चला जाए, इसलिए जो है इन्होंने काफ़ी सारी मोनोपोलीज खुद की इम्पोज कर दी कि ये टेक्सटाइल यानी जो कपड़े का व्यापार है वो खुद ही करेंगे, स्पाइसेस का व्यापार भी खुद करेंगे, और कुछ और आइटम डिसाइड कर दी कि ये व्यापार ये खुद ही करेंगे, बाकी सब जो है दूसरे जो चीज़ें बचती हैं उनका व्यापार आप कर सकते हो, लेकिन इन चीज़ों का नहीं कर सकते। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है एक तरीके से वो काफ़ी ज़्यादा जो है परेशान हो चुकी थी, और इस वजह से ये यहाँ पर जो है इन्होंने अपनी खुद की नीतियाँ जो है वो बनानी स्टार्ट कर दी थी, और उन्होंने फिर मसूलीपट्टनम से शिफ्ट करके और कलकत्ता और मद्रास की तरफ अपना रुख कर लिया था। आगे देखिए यहाँ पर जो है काफ़ी फ्यूरियस कंपटीशन स्टार्ट होने लगा था, क्योंकि यहाँ पर जो है एक तो गोलकुंडा के जो रूलर हैं, नोबल्स हैं, वो यहाँ पर व्यापार करते थे। पर्शियन मर्चेंट जो कि पर्शिया से आते हैं, पर्शिया रीजन कौन सा है, जो वेस्ट एशिया वाला रीजन है, वही पर्शिया वाला रीजन है। तेलुगु, कोमती, चेटीज, चेटीज मैंने जो बताया मलेशिया और सिंगापुर से जो आते हैं चेटीज। आगे यूरोपियन TRADERS, यूरोपियन ट्रेडर में हमने देखा जो भी डच और इंग्लिश हैं वो यहाँ पर क्या करने लगे थे, इनकी वजह से यहाँ पर कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था और ये सिटी जो है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलस हो चुकी थी और प्रोस्परस हो चुकी थी, मतलब काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं यहाँ पर भीड़ भाड़ वाला इलाका ये बन चुका था। आगे मुगल्स जो है फिर इस एरिया को कंट्रोल करना चाहती थी, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ट्रेड होता था तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल था। तो मुगल यहाँ पर अपना रूल जो है, अपनी पावर जो है वो एक्सटेंड करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने क्या किया कि गोलकुंडा के अपना रूल बढ़ाने के लिए मीर जुमला जो कि गवर्नर हैं, गोलकुंडा के जो गवर्नर हैं, उनको इन्होंने कहा कि ये जो है आ, क्या करेंगे, इसके ऊपर अपना आधिपत्य जमाएंगे और इंग्लिश और डच को क्या करेंगे, एक दूसरे के खिलाफ करके इनको यहाँ से बाहर निकाल देंगे। और इस वजह से जो है इन्होंने इन दोनों के बीच में जो है लड़ाइयाँ करवाना स्टार्ट कर दिया था। बाद में जो है इन्होंने औरंगजेब ने गोलकुंडा को कैप्चर कर लिया था। 1686 से लेकर 1687 के बीच में इन्होंने गोलकुंडा को कैप्चर कर लिया और मुगल के अंदर मिला लिया था। फिर यूरोपियन जो कंपनीज हैं, यानी जो पुर्तगीज़ और डच और इंग्लिश हैं, इन्होंने अपने लिए अल्टरनेटिव ढूंढने स्टार्ट किए, क्योंकि यहाँ पर जो है मुगल्स इनको अपना काम नहीं करने दे रहे थे। तो इन्होंने जो है अपनी अलग से न्यू पॉलिसीज़ यहाँ पर डेवलप की और इन्होंने एक तरीके से अपने कनेक्शन बढ़ाने शुरू किए। और इन्होंने बोला कि न्यू पॉलिसीज़ के अंदर ये क्या करेंगे कि सिर्फ ट्रेड सेंटर को ध्यान में रख, नहीं रखेंगे, बल्कि पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव और कॉमर्शियल रोल, तीनों तरीके के रोल ये खुद परफॉर्म करेंगे। और तीनों तरीके के जब रोल खुद परफॉर्म होंगे तो उसके बाद क्या होगी, उनकी मैनेजमेंट काफ़ी अच्छे से होगी। इसलिए जो है इन्होंने अपने खुद की जो सिटी डेवलप करना स्टार्ट किया और इन्होंने मूव किया किसकी तरफ, बॉम्बे, कैलकाटा एंड मद्रास के अंदर। तो यहाँ पर जो है इन्होंने मूव करना स्टार्ट कर दिया। जैसे ही इन्होंने यहाँ पर मूव करना स्टार्ट कर दिया, जो मसूलीपट्टनम है वहाँ पर जो भी प्रोस्पेरिटी होती थी, वहाँ पर जितना भी व्यापार होता था वो डिक्लाइन होना स्टार्ट हो गया धीरे धीरे, और इन एरिया की तरफ जो है लोगों ने बढ़ना स्टार्ट किया इन तीनों सिटी के अंदर।
तो देखिए न्यू TOWNS एंड ट्रेड्स, तो न्यू TOWNS एंड ट्रेड्स के अंदर कौन कौन से ही TOWNS, नए नए TOWNS जो है वो एस्टेब्लिश हुए, वो कौन से, मुंबई, मद्रास और कोलकाता, ये इस तरीके के नए नए टाउन जो है वो एस्टेब्लिश होने स्टार्ट हो गए थे। तो देखिए हमने देखा कि जैसे जैसे यूरोपियंस जो है वो सर्च करने के लिए आए, क्या, स्पाइसेस और टेक्सटाइल, क्योंकि यूरोपियन मार्केट के अंदर ये काफ़ी ज़्यादा फेमस थे, पॉपुलर थे, यूरोप के अंदर भी, वेस्ट एशिया के अंदर भी, इसलिए इन्होंने क्या किया कि अपनी अपनी इंग्लिश कंपनी एस्टेब्लिश की। तो English East India company establish की, डच ने अपनी कंपनी एस्टेब्लिश की, उसी तरीके से फ्रेंच ने। तो अलग अलग जो पावर्स हैं इन्होंने अपनी अपनी ईस्ट इंडिया कंपनी एस्टेब्लिश की ताकि वो अपने खुद के जो कमर्शियल इंटरेस्ट है उनको बढ़ावा दे सके। और इसकी वजह से इनको स्टार्टिंग में काफ़ी कंपटीशन का सामना भी करना पड़ा कि जैसे कि ग्रेट इंडियन ट्रेडर हैं, कुछ एक के नाम आते हैं जैसे मुल्ला अब्दुल गफ्फूर और विरजी वोरा, ये दो जो हैं इंडियन ट्रेडर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनका जो है काफ़ी सारे जो शिप्स वगैरह हैं उनके ऊपर कंट्रोल था। तो इन्होंने जो है इनको कंपटीशन देना स्टार्ट किया। लेकिन धीरे धीरे जैसे कि जो इंग्लिश पावर और ये दूसरी जो यूरोपियन पावर है इनका जो है किसके ऊपर कंट्रोल ज़्यादा था, इनकी नेवल पावर जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। तो इसकी वजह से इन्होंने सी ट्रेड के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अपना कंट्रोल जो है वो एस्टेब्लिश कर दिया। और इंडियन जो ट्रेडर हैं, ये जो दोनों ट्रेडर हैं, इनको अपने एजेंट की तरह यूज़ करना स्टार्ट कर दिया। और इसमें जो है इंग्लिश काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल भी हुआ, जो अंग्रेज हैं, ब्रिटिश हैं, वो काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल हुए और इन्होंने हमारे इंडिया के अंदर काफ़ी लंबे टाइम तक रूल भी किया, ये आपने देखा है, उसको हम मॉडर्न इंडिया के अंदर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही इन्होंने हमारी कंट्री के अंदर आना स्टार्ट किया यूरोपियंस ने, तो हमारी कंट्री के अंदर डिमांड बढ़ने लगी टेक्सटाइल्स की, और इसके साथ साथ जो स्पाइसेस वगैरह हैं उनकी भी डिमांड बढ़ने लगी, क्योंकि जितना ज़्यादा व्यापार करेंगे उतनी ज़्यादा डिमांड तेज होगी। तो इन्होंने टेक्सटाइल को, यहाँ पर टेक्सटाइल की आ, क्या हो गई, डिमांड ज़्यादा बढ़ गई, जिसकी वजह से स्पिनिंग, वीविंग, ब्लीचिंग और डाइंग, ये सारे के सारे जो है एक तरीके से इनका जो प्रोफेशन है वो एक्सपेंशन होने लगा, एक तरीके से एम्प्लॉयमेंट बढ़ने लगा और इंडिया का जो टेक्सटाइल है और भी ज़्यादा रिफाइन हो गया, रिफाइन मतलब और भी ज़्यादा अच्छा हो गया। लेकिन इसके साथ साथ एक जो है कमी यहाँ पर हो गई कि इसमें जो इंडिपेंडेंस है, जो क्राफ्ट पर्सन यानी जो कपड़ा बुनने वाले थे, उनकी इंडिपेंडेंस ख़त्म हो गई। इंडिपेंडेंस क्यों ख़त्म हो गई? क्योंकि उनको वही काम करना पड़ता था अब जो यहाँ पर यूरोपियंस डिमांड करते थे। यूरोपियन के द्वारा जो डिमांड की जाती थी वही यहाँ पर जो है उनको बनाना होता था। इसलिए इन्होंने एडवांस सिस्टम पर काम करना शुरू कर दिया था, सिस्टम ऑफ एडवांस पर काम करना शुरू किया। वही कपड़ा ये बुनते थे जो कि यूरोपियन एजेंट्स के द्वारा इनको बोला जाता था। इसका मतलब ये हुआ कि इनके पास अब अपनी कोई भी लिबर्टी नहीं थी कि ये अपनी मर्जी से खुद के पैटर्न, खुद के डिज़ाइन बनाकर ये सेल कर पाएँ, तो ऐसा इनके पास नहीं था। इनके द्वारा जो कंपनी एजेंट के द्वारा जो इनको डिज़ाइन और पैटर्न दिए जाते थे वही इनको जो है बनाने पड़ते थे। इस वजह से उनकी इंडिपेंडेंस बिल्कुल भी ख़त्म हो गई।
आगे देखिए तो मैंने बताया था कि यहाँ पर जो है बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास जैसी कुछ सिटीज़ जो है इनका राइज होना स्टार्ट हो गया। इसकी वजह से क्या हुआ कि इन्होंने ही जो ये इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी है, इन्होंने अपन अलग से ब्लैक टाउन एस्टेब्लिश करने स्टार्ट किए इन्हीं सिटी के अंदर, इन्हीं सिटी के अंदर ब्लैक टाउन एस्टेब्लिश करने स्टार्ट किए। इन ब्लैक टाउन के अंदर क्या होता था कि जो दूसरे मर्चेंट और CRAFTSPERSONS और जो दूसरे आर्टिस्ट हैं उन्होंने इन ब्लैक टाउन की तरफ मूव करना स्टार्ट किया, क्योंकि यहाँ पर काम ज़्यादा मिलता था, इसलिए जो है ये अपने घरों की तरफ मूव नहीं कर पाते थे, इसलिए इन्होंने यहीं पर रहना स्टार्ट किया। तो ये इसी प्लेस के अंदर कन्फाइन हो गए। जो ब्लैक्स मतलब एक तरीके से ब्लैक पीपल थे दूसरे अफ्रीका वगैरह से जिनको स्लेव बनाकर खरीदा जाता था, और जो दूसरे नेटिव ट्रेडर मतलब जो इंडिया के ट्रेडर थे, इनको इन्हीं जगह पर इन ब्लैक टाउन तक सीमित कर दिया गया, यहीं पर जो है रहकर ये काम करने लगे। लेकिन जो वाइट रूलर थे, एक तरीके से जो यूरोपियंस थे, इन्होंने अपने लिए अलग अलग जो फोर्टिफाइड रेजिडेंस है वो बनाने स्टार्ट कर दिए। जैसे कि जो फोर्ट सेंट जॉर्ज है ये कि मद्रास के अंदर इन्होंने बनाया, और फोर्ट सेंट विलियम जो है ये इन्होंने कलकत्ता के अंदर बनाया। तो इस तरीके से इन्होंने अपने लिए खुद के लिए बड़े बड़े फोर्टिफाइड जो जगह है वो बनानी स्टार्ट कर दी। यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉम्बे स्ट्रीट का एग्जाम्पल दिया है, एक पिक्चर दिखाई गई है किस तरीके से जो है ये मर्चेंट्स हैं और ये देखिए स्लेव्स और जो दूसरे आम जो लोग हैं इस तरीके से इनके अंडर काम कर रहे हैं। तो आप इस तरीके से इनको देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पुअर फिशर टाउन यानी मसूलीपट्टनम के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे कि किस तरीके से मसूलीपट्टनम का क्या हो गया, यहाँ पर डिक्लाइन हो गया। तो इसके बारे में जो है एक इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो एक फैक्टर, फैक्टर मतलब एक ऑफिशियल जो पर्सन होता है उसको बोला गया है, तो विलियम मैथवर्ट ये जो हैं बताते हैं कि ये एक गोलकुंडा का, गोलकुंडा मतलब आंध्र प्रदेश रीजन के अंदर ही जो राज्य पड़ता है उसका चीफ पोर्ट था, मतलब इम्पोर्टेंट पोर्ट था जहाँ पर मछलियों मछलियों का एक तरीके से अच्छा व्यापार होता था। और यहाँ पर जो है इंग्लिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी है इन्होंने अपने एजेंट्स का यूज़ करना स्टार्ट कर दिया था, अपने एजेंट के माध्यम से ये काम करती थी। लेकिन ये सिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा, ये जो टाउन था ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलस था, अनवेल्ड था, इल बिल्ट था, अच्छे से नहीं बनाया गया था, इसकी सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी। और यहाँ पर जो है एक तरीके से पुअर फिशर जो मैन थे वही लोग यहाँ पर रहते थे। लेकिन बाद में धीरे धीरे जैसे ही यहाँ पर व्यापार शुरू होना स्टार्ट हुआ था तो यहाँ पर जो है मर्चेंट ने भी अपना, जो मर्चेंट्स हैं व्यापारी हैं उन्होंने भी अपना रेजिडेंस बनाना स्टार्ट कर दिया था। सबसे मेन जो है जब डच जो यहाँ पर आए थे और उन्होंने अपना फोर्ट यहाँ पर इस्टेब्लिश किया था उस टाइम पर सबसे ज़्यादा यहाँ पर जो है इस तरीके का रेजिडेंस स्टार्ट हुआ था। अदरवाइज उससे पहले काफ़ी ज़्यादा जो है इसकी हालत जो है काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी। देखिए फैक्टर मैंने बताया कि एक official merchant of East India Company, East India Company का जो ऑफिशियल मर्चेंट है उसको बोला जाता है। आगे देखिए मेनली जो हमारा इंडिया के अंदर जो भी चेंजेस इस टाइम पर हुए, हमने देखा कि जो भी ट्रेड आर्टिशन वगैरह इस टाइम पर थे तो वो हम सब देख चुके हैं। अब हमने देखना है कि एक लास्ट जो एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन हम देख लेते हैं कि किस तरीके से एक जो पर्सन आए जिन्होंने यूरोपियंस यूरोपियंस यूरोप से एक पर्सन आए जिन्होंने इंडिया के लिए मार्ग की खोज की और इंडिया आने का रास्ता जो है इन्होंने ढूंढा था। तो देखिए ये हमारे कौन है, वास्को डी गामा, और एक दूसरे और हैं क्रिस्टोफर कोलंबस, इनका नाम भी हम जानते हैं, लेकिन इन्होंने जो है वेस्ट इंडीज़ को खोजा था। अब देखिए फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर हमने देखा कि यूरोप के अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा इंडिया के जो कॉटन्स वगैरह और स्पाइसेस की वगैरह डिमांड ज़्यादा बढ़ चुकी थी और उसको उसकी उनका ट्रेड करने के लिए इन्होंने क्या किया कि इंडिया के अंदर ट्रेड करने के लिए इन्होंने रास्ता खोजना स्टार्ट किया कि किस तरीके से इंडिया तक पहुंचा जा सके और वहाँ से जो है और ज़्यादा जो टेक्सटाइल है और स्पाइसेस हैं वो ख़रीदे जा सके। अब ये सारी की सारी चीज़ें ये प्राप्त करना चाहते थे और ट्रेड करना चाहते थे। इसी चक्कर में क्या हुआ कि जो वास्को डी गामा है वो एक पुर्तगीज़ सेलर है, पुर्तगीज़ जो सेलर हैं, नाविक हैं, वो निकले इंडिया का रास्ता खोजने और ये जो है अटलांटिक जो ओशियन है उससे होते हुए अफ्रीकन कोस्ट तक पहुंच गए और उसके बाद धीरे धीरे इंडियन ओशियन के अंदर आकर ये जो है इंडिया के रास्ते तक पहुंच जाते हैं। एक जो इंडियन ट्रेडर है उसकी माध्यम से ये पहुंच जाते हैं और ये उन चौदह सौ अठानवे में कालीकट के अंदर पहुंच जाते हैं और वहाँ पर जो है बाद में यहाँ से काफ़ी टाइम स्पेंड करने के बाद उसके बाद यहाँ से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर कलेक्ट करके अपनी शिप के अंदर भर लेते हैं और फिर ये अपनी कैपिटल लिस्बन जो कि पुर्तगीज़ पुर्तगाल की कैपिटल है वहाँ पर वापस लौट जाते हैं। ये देखिए इन ये जो हैं फोर शिप अपने साथ लेके आए थे, इनमें से टू शिप जो है इनके लॉस्ट हो जाते हैं जाते टाइम क्योंकि काफ़ी लंबा टाइम इनको लगता है। उसके बाद 170 व्यक्तियों के साथ ही आए थे लेकिन उनमें से ओनली 54 ही सर्वाइव होते हैं, बाकी जो हैं उनकी डेथ हो जाती है खराब मौसम के कारण या दूसरे रीज़न होते हैं उनके कारण उनकी डेथ हो जाती है। लेकिन उसके बाद भी जैसे ही ये वहाँ पर जाते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होता है, मतलब इतनी सारी चीज़ें जो है लॉस्ट होने के बाद भी ये इतना ज़्यादा सामान यहाँ से लेके जाते हैं तो उनसे काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होता है। और ये इतना ज़्यादा प्रॉफिटेबल होने के बाद जब बाकी सबको भी जो दूसरे इंग्लिश, डच और फ्रेंच है उनको भी एक उत्सुकता होती है कि हम भी इंडिया के अंदर जाए, तो वो भी सेलर जो हैं इंडिया की तरफ जो है रुख करना स्टार्ट कर देते हैं और सी रूट की खोज करते हैं इंडिया की तरफ जाने के लिए। अब देखिए इसके अंदर जो है जैसे कि एक पहले अजम्पशन मानी जाती थी कि जो अर्थ है वो बिल्कुल राउंड है, वो गोल है। तो इस इस अजम्पशन को मानते हुए जो क्रिस्टोफर कोलंबस हैं, क्रिस्टोफर कोलंबस, इन्होंने क्या किया कि यूरोप से वेस्ट की तरफ मूव करना स्टार्ट किया, जबकि वास्को डी गामा तो ईस्ट की तरफ मूव किया था, तो यहाँ से तो इन्होंने वेस्ट की तरफ मूव करना स्टार्ट किया कि अर्थ गोल है तो कहीं ना कहीं इंडिया होगा तो हम इस रास्ते से भी इंडिया में पहुँच जाएंगे। तो इन्होंने जैसे इस तरफ मूव करना स्टार्ट किया तो यहाँ पर छोटे छोटे उनको आइलैंड मिले जिनको हम आजकल वेस्ट इंडीज़ के नाम से जाना जाना जाता है। तो देखिए इन्होंने गलती से इनको समझ लिया कि ये इंडिया का जो है इस तरफ से वेस्ट की तरफ से पोर्शन है, इसलिए इन्होंने क्या बोला फिर इनको वेस्ट इंडीज़ नाम दे दिया गया। तो ये वेस्ट इंडीज़ में लैंड हुए थे, इसी वजह से कंफ्यूजन की वजह से इन्होंने इसको वेस्ट इंडीज़ नाम दे दिया गया कि ये इंडिया का वेस्ट की तरफ से खोजा गया रास्ता है।
और ये चौदह सौ बानवे में इन्होंने खोजा था। तो देखिए इसी तरीके से जो है आगे की तरफ दूसरे जो स्पेन से और इंग्लिश इंग्लैंड से काफ़ी सारे दूसरे फिर से सेलर आगे की तरफ बढ़ते हैं और वहाँ से फिर ये सेंट्रल और जो साउथ अमेरिका है उनकी फिर से खोज करते हैं। तो इस तरीके से जो है नए नए जो जो कॉन्टिनेंट है उनकी यहाँ पर खोज होती है, नई नई कंट्रीज़ की यहाँ पर खोज होती है। तो इस वजह से ये सारा का सारा जो है ट्रेड इंडिया तक पहुँचने के लिए, यानी इंडिया से ट्रेड करने के लिए उनके अंदर जो एक्साइटमेंट थी उस एक्साइटमेंट में इन्होंने जो है इस तरीके से सी रूट जो है वो खोज निकाले और अलग अलग जो कॉन्टिनेंट हैं और कंट्रीज़ हैं उनको भी इन्होंने खोज निकाला। तो यहाँ पर ये हमारा चैप्टर जो है वो फिनिश होता है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। If you like the video then please like, share and subscribe our channel and press the bell icon for the further notification of the video. Thank you. Thank you for watching the video. Take care of yourself and God bless.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.